गुड मॉर्निंग दोस्तों मैं दिसार एकवाल आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने यूटूब चैनल नोवी उत्रखंडी पे आई होब कि आप लोग सब ठीक हूंगे और मैं भी ठीक हूँ मैं ब्लॉग की सुर्वात कर रही हूं मॉर्निंग से और नोवी उट गया है और हम दोनों की तव्यत हो गई थोड़ा खराब क्यूंकि हम मौसम बहुत खराब है ठंडा है मतलब और नोगों भी सर्दी बुखार आ रखा है और मुझे भी आज गले में दर्दो और सर में बहुत दर्दो हो रही है तो बने रही है मेरे ब्लॉग में तो गाईस मुक्तेश्वर का मौसम कुछ ऐसा है धूप आई है वैसे सुबह साम ठंडा हो रहा है दिन में तो धूप आ रही है पर सुबह साम बहुत ज्यादा ठंडा है धूप में भी है यह थंडा हवाई चल लिए ठंडी ठंडी सी यह है नोनु की बुवा इत्ती छोटी सी बुवा और यह है नोनु और उनके पास दो बिल्या है नोनु खुस हो गया है बिल्य को साथ खेल ला है प्रूं झाल को साथ जारा इत्ती बॉवा इत्ती बारा इत्ती बॉल्बबबुक्श पास बगल से लाइब है कि अनुभी सो गया है तो गाइज अब बन गी हमारी साम की चाय यह देखिए हमारा माइकल धूपसेक रहा है अब मैं भी ला रही हूं नोनों को दूद देखते हैं सेतानी करता है दूद पीते टाइम मैंने जला दी है आग अब करते हैं साम के खाने की तेयारी यह है आलो की बड़ी मतलब आप इसको चिप्स भी बोल सकते हैं जब खेतु में बहुत सारे आलो हुए रहते हैं तो यह आलो को उबालके फिर चिप्स जैसे काटके फिर दूप में सुखाया जाता है यह देखे चिप्स जैसे बन जाते हैं उसके बाद इनको इनकी सबजी बना जाती है आज हम इसी की सबजी बनाने आ लें झालो कि बनकी सबना जाते हैं तो दोस्तों अम मैं भी करती हूं खाने की तेयारी और जैसे कि आप देख रहे होंगे कि मैंने टोपी और स्काप डाल लख है तो यहाँ पर बहुत जादा ठंड है मुक्तेस्वर में और मुझे बुखार भी आ रख है इसलिए मेरी आवाज भी थोड़ा अलक्सी आ रही होगी उसके लिए माफ कर दीजिएगा इसी के साथ मैं करती हूँ अपने ब्लॉग को यहीं पे और मिलती हूँ आपको नेक्स ब्लॉग में नेक्स वीडियो के साथ और प्लीज मेरा ब्लॉग अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ सियर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजिएगा तब तक के लिए स्वस्त रहें मस रहें ब्यस्त रहें और अपना ख्याल रखें बाई बाई